हेलो गाइज, वेलकम बैक टू यूट्वी चैनल एक्टिकल स्टफ फो यू दोस्तो आज के स्वी वीडियो में हम बात करेंगे स्टे वायर के बारे में आपने देखा होगा कि बिजली के खंबो के साथ कई बार एक तार लगाई होती है जो की एक एलवो के साथ अटैच की होती है और वो एलवो एक स्टे रोड के साथ लगाया होता है जो की जमीन में गाडा होता है तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे कि इसे कैसे लगाया जाता है और क्या क्या चीज़ों का यूज होता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्टे रोड के बारे में दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हो जे एक स्टे रोड है और इसके नीचे एक स्टे पटड़ी बोलते हैं जे लोहे की वार होती है अब हम क्या करते हैं सबसे पहले हम खड़ा निकालते हैं जैसे कि आप देख सकते हो, जैसे 45-4 फोट का खड़ा हमने अर्लडी निकाला हुआ है. अब हम क्या करेंगे, इसमें stay road को डाल देंगे. तो दोस्तों, आप देख सकते हो, हमने stay road को इस खड़े में डाल दिया है. अब हम भारी भारी करके इसमें पत्थर डालेंगे इसमें पत्थर इसलिए डाले जाते हैं ताकि इसकी स्ट्रेंथ बनी रहे क्योंकि पूरे खंबे का लोड और तारों का जोवी सैग होता है वो इसी ने हैंडल किया होता है इस पर सारा लोड होता है इसलिए हम इस स्टे रो आप देख सकते हो अब हम इस पूरे खड़े को इन पत्रों से बर देंगे फिर उसके बाद मिट्टी डालेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हो जे पूरा खड़ा हमने पत्रों से बर दिया है अब हम क्या गरेंगे इसके उपर फिर से मिट्टी डालेंगे तो आप देख सकते हो अब हम मिट्टी डाल रहे हैं अब इसकी पूरी स्टेंथ बन चुकी है क्योंकि ये रोड पूरे का पूरा पत्थरों से बर गया है तो ये इजिली नहीं निकल पाएगा और अपनी यगा से नहीं हिलेगा और तारों और पूरे खंबे का लोड अपने उपर ले लेगा अब हम फिर से इसके उपर इंटे पत्थर डालेंगे ताकि इसकी स्टेंथ और ज़्यादा बढ़ जाए तो आप देख सकते हो अब हम इसे फिर से पत्थर और इंटे डाल देंगे अब हम इसे लेवल कर देंगे और फिर से मिटी डाल देंगे तो आप देख सकते हो हमने इस पर मिटी डाल दी है अब हम इसे पूरा ग्राउंड लेवल तक मिटी से बर देंगे तो जैसे कि आप देख सकते हो जे पूरे का पूरा इसके ग्राउंड लेवल तक भर चुका है और हम इसे प्लेन कर देंगे तो दोस्तों आप देख सकते हो जे पूरी रोड हमने मिट्टी और पत्थरों से बर दी है अब हमें सिर्फ रोड दिखाई दे रही है अब हम बात करते हैं स्टे वाइर के बारे में तो जैसे कि आप देख सकते हो जे एक स्टे वाइर है हमने इसकी उपर से पहले एक खुक बना दी है और इसके बीच में एक एग इंसुलेटर बान दिया है ठीक है दोस्तो अब जे पूरे स्टे वाइर का रोल है तो दोस्तो अब हम इस रोड के उपर एक लोहे का एलबो होता है जैसे कि आप देख सकते हो इसको अटेच कर देंगे इसके उपर हम नट लगा देते हैं जे नट हम इसली टाइट भी कर सकते हैं और लूज भी कर सकते हैं इसके साथ हम स्टे वाइर को टाइट और लूज करते हैं आप देख सकते हो इसके उपर एक चेक नट भी लगाया जाता है तो दोस्तों जे हमारा elbow इसके उपर fit हो चुका है अब हम क्या करेंगे खंबे के उपर stay wire को connect करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हो खंबे उपर जे जो stay wire को connect करेंगे तो आप देख सकते हो जे आदमी खंबे के उपर चड़ चुका है और खंबे के उपर यह खड़ा हो गया है अब इसके एक हम रस्सी पकड़ाएंगे आप देख सकते हो तो दोस्तो इसने रस्सी पकड़ ली है actually हम रस्सी इसलिए पकड़ाते हैं ताकि कोई भी समान खंबे के उपर पहुंचाना हो तो हम रस्सी से इजीली बांद कर इसे पहुंचा सकते हैं तो दोस्तो आप देख सकते हो हमने रस्सी के साथ एक शेकल इंसुलेटर और डी आइरन बांद दिया है अब जो उपर आदमी है वो रस्सी को खीच लेगा और उसके पास ये समान इजीली पहुंच जाएगा तो आप देख सकते हो उसने रस्सी को खीच कर समान अपने पास पहुंचा लिया है और रस्सी को छोड़ दिया है अब हम क्या करेंगे इस डी आइरन को इस पॉल के साथ अटैच करेंगे आप देख सकते हो दोस्तो अब हमने रस्सी के साथ इस स्टे वायर को बान दिया है क्योंकि अब हमने स्टे वायर को उपर खंबे के साथ अटैच करना है तो हम रश्टी से इस stay wire को उपर खींच लेंगे जैसे कि आप देख सकते हो इस रश्टी के साथ stay wire को उपर खींचा जा रहा है तो दोस्तो अब stay wire खंबे के उपर पहुँच चुकी है अब हम इस stay wire को उस d iron के साथ सोड़ी attach कर देंगे जो कि हमने पहले ही खंबे के साथ अटाइच कर दी है आप देख सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो उपर हमने Stay Buyer को D-Iron के साथ कनेक्ट कर दिया है और अब हम रस्सी को खोल देंगे यह देखिए दोस्तों अब रस्सी को भी खोल दिया है और जो बीच में एग इंसुलिटर है उसके साथ रस्सी फस गी थी अब नीचे उतार दी गई है अब हम क्या करेंगे इस स्टे वायर को नीचे अर्थ हुक के साथ टाइट करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हो स्टे वायर को पहले पूरा खीच के हमने हुक के साथ मिलाया और यहाँ पर हम इसको स्टे वायर को बेंड डालेंगे ताकि इस हुक में सा सकें तो जैसे कि आप देख सकते हो हमने hook में stay wire को डाल दिया है और जो bend हमने डाला है बहां तक हम stay wire को खीचेंगे आप देख सकते हो stay wire को हम पूरी तरह से खीचेंगे ताकि ये tight रहे और पूरा load खंबे का और तारों के सैग का अपने उपर ले तो आप देख सकते हो ये पूरी stay wire tight हो चुकी है अब हम क्या करेंगे stay wire में से एक तार खोलेंगे और उसकी binding कर देंगे जैसे कि आप देख सकते हो यह हम एक बायर स्टे वायर से खोल रहे हैं तो दोस्तों आप देख सकते हो यह पूरी तार हमने खोल ली है अब हम इसकी बाइंडिंग इस स्टे के साथ कर देंगे ताकि यह स्टे वायर इस हुक में से ना निकले आप देश सकते हैं इसका हमने रोल बना लिया है और हम इसकी अवज बाइंडिंग इस बायर के साथ कर देंगे इस परकार से किसी भी कंड़क्टर या स्टे वायर की बायनिंग की जाती है एक बार बायनिंग होगी उसके बाद जे बायर इस हुक में से कभी नहीं निकलेगी दोस्तो अब हम क्या करेंगे इस एलबो के नट को टाइट कर देंगे और इस नट को हम टाइट करके इस टे वायर को भी टाइट और लूज कर सकते हैं अपनी जुरूरत अंसार जैसे कि हमें टाइट करना है तो हम इस नट को टाइट कर देंगे आप देख सकते हो इसके लिए हमने एक चाबी का जूज किया है जिसके साथ हम इस नट को टाइट कर रहे हैं और इस nut के उपर दोस्तो एक और check nut भी लगता है ताकि nut back ना आए आप देख सकते हो जे पूरा nut हम tight कर रहे हैं तो दोस्तो आप देख सकते हो हमारी stay wire पूरी tight हो चुकी है जे बिलकुल tight है और अब हम इस खंबे पर तारे डाल सकते हैं मतलब तारों का सेक कर सकते हैं क्योंकि खंबे का पूरा load इस stay wire ने ले लिया है और हमारा nut भी पूरी तरह से tight हो गया है क्योंकि हमारी जो stay wire है वो बिलकुल tight है तो दोस्तो इस परकार से हम stay wire किसी भी खंबे के साथ लगाते हैं I hope आपको सारा clear हुआ होगा कि step by step किस परकार से हम stay road को जमीन में डालते हैं और उसके बाद पत्थर उसके उपर डालते हैं और उसके बाद हम elbow लगाते हैं तो इसे like और share जरूर करें और अगर आप ऐसी वीडियोज देखना आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लें Thank you guys